Sushant Singh Rajput की बहन Mitu Singh ने दिया Patna Police को अपना बयान। दो घंटे तक Mitu Singh से पूछताछ चली। जहां उनका वसोवा में घर है, वहां दो घंटे तक उनसे पूछताछ की गई। पुलिस ने ये सब जानने की कोशिश की कि rhea chakraborty के बारे में आप क्या जानते हैं या आप दोनों का झगड़ा क्यों हुआ था। ये तो आप सभी जानते हैं sushant singh rajput की बहन mitu singh का और rhea chakraborty का काफ़ी बड़ा झगड़ा हुआ था। अब ऐसे में मुंबई पुलिस का ये कहना है, sushant singh rajput के परिवार से हमने मिलने के लिए कहा लेकिन हमसे कोई भी मिलने नहीं आया। साथ में मुंबई पुलिस का ये भी कहना है, हमने मीतू को भी बुलाया लेकिन मीतू ने यही कहा मैं अवेलेबल नहीं हूँ। मुंबई पुलिस के जो डीसीपी है अभिषेक त्रिमुखी, उनका साफ कहना है कि मीतू ने हमें सारी बातें नहीं बताई। इस केस में एक बात तो बिल्कुल सच है कि sushant singh rajput की बहन mitu singh को मुंबई पुलिस ने बुलाया था लेकिन वो नहीं पहुंची थी। अभिषेक त्रिमुखी जी जो मुंबई पुलिस के डीसीपी है, अब उनका साफ कहना है मीतू ने हमें सारी बातें क्यों नहीं बताई कि उनको किस पे शक था। और जब Patna Police Mitu Singh को बुलाती है तो वो उन्हें बयान देने के लिए अवेलेबल हो जाती है। अब इन सभी चीज़ों से एक बहुत बड़ा सवाल उठता है, क्या sushant singh rajput के परिवार को मुंबई पुलिस पर विश्वास नहीं है? वेल गाइज, ये थी हमारी आज की अपडेट। sushant singh rajput की बहन mitu singh ने दिया Patna Police को बयान और मुंबई पुलिस के डीसीपी अभिषेक त्रिमुखी जी ने उठाए mitu singh पर बड़े सवाल।